हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका ZONE TECH के डिजिटल प्लेटफॉर्म पे। जी हाँ, जैसा कि आप देख पा रहे हैं मेरे पीछे बैनर है SSC JE 2022। SSC JE 2022 का final result जो है वो आ चुका है। जस्ट अभी कुछ देर पहले ही final result SSC JE की तरफ से अनाउंस हुआ है। जब से ये रिजल्ट अनाउंस हुआ है तब से कई सारे स्टूडेंट्स के लगातार कॉल आ रहे हैं, कई सारे स्टूडेंट के मैसेज आ रहे हैं। मेजोरिटी जो भी स्टूडेंट हमारे पास कॉल और मैसेज कर रहे हैं वो यही कह रहे हैं कि सर मुझे डिपार्टमेंट मिल गया है, जो मेरी मनपसंद डिपार्टमेंट था वो मुझे मिला है। कुछ स्टूडेंट कह रहे हैं कि सर मुझे सिलेक्शन तो हो गया है बट मेरे डिपार्टमेंट में कहीं ना कहीं मैं संतुष्ट असंतुष्ट हूँ। और वहीं पे ही कुछ कॉल्स ऐसे भी आ रहे हैं जो कह रहे हैं कि सर मैं कहीं ना कहीं किसी कारणवश रह गया हूँ। इसका मतलब ये है कि आज का जो हमारा वीडियो एनालिसिस है ये आपको जिन स्टूडेंट का सिलेक्शन हुआ है उनको बहुत बहुत ज़्यादा कॉन्ग्रेचुलेसन मेरे और पूरे ZONE TECH परिवार की तरफ से बधाई देने के लिए है। दूसरा ये है कि यहाँ पे मैं बात करूंगा जो स्टूडेंट सफल हुए हैं उनके लिए भी बात करेंगे और जो स्टूडेंट सफल नहीं हो पाए हैं किसी भी कारणवश हम उनके लिए भी बात करेंगे। तो यहाँ पे इस सेशन को कंटिन्यू करने के लिए मैं करण सर को आमंत्रित करता हूँ। आइए सर, दोनों इस सेशन को कंटिन्यू करते हैं और आप बच्चों को कुछ बताइए सर।
हेलो हेलो मेरे प्यारे बच्चों, जैसा कि सर ने बताया था कि SSC JE का भी रिजल्ट आया है और बहुत सारे बच्चों के कॉल और मैसेज हमारे पास आ रहे हैं। बच्चे बोल रहे हैं कि सर ZONE TECH की टेस्ट सीरीज, ZONE TECH का स्टडी मटेरियल, ZONE TECH के क्लासरूम कोर्सेज हमारे लिए बहुत फ़ायदेमंद रहे। ऑब्वियसली आपके लिए फ़ायदेमंद रहेंगे और सभी बच्चों के लिए फ़ायदेमंद होते हैं, लेकिन बच्चों इसमें ZONE TECH के साथ साथ आपकी भी मेहनत रंग लाई है। आपकी भी मेहनत उतनी ही ज़रूरी होती है जब किसी इंस्टीट्यूट जो आपको स्टडी मटेरियल या फिर टेस्ट सीरीज प्रोवाइड कराता है उसमें बच्चों की मेहनत उतनी ही महत्वपूर्ण होती है जितना आ, किसी इंस्टीट्यूट का आ, जो काम होता है उतनी ही मेहनत होती है।
बिल्कुल जी सर,
आपकी मेहनत रंग लाई है, उसके लिए हम आपको बहुत बहुत बधाइयाँ देते हैं। हम अवार्ड सेरेमनी प्रोग्राम करेंगे जल्दी ही, तो जिन बच्चों ने रिजल्ट्स सबमिट नहीं किए हैं या फिर जिनको अभी मालूम नहीं लगा है तो अपना रिजल्ट देखकर ZONE TECH की वेबसाइट पर सबमिट करें और इसी तरह से आप अपने सिलेक्शन को बुनाते रहें। अभी राजस्थान में और भी बहुत सारी वैकेंसीज आने वाली हैं जो जिनका सिलेक्शन नहीं हुआ है, भगवान ना चाहे किसी का नहीं हुआ हो, उन, उनको घबराने वाली कोई बात नहीं है, वो डिमोटिवेट ना हो, वो मोटिवेट बन, मोटिवेशन बना के रखें, क्योंकि हाँ।
जी बिल्कुल, बहुत बिल्कुल सर जरूरी है, क्योंकि जैसे कि अभी हम डिस्कस करेंगे रिजल्ट को पूरा यहाँ पे, तो जैसा कि सर ने अभी बताया उस चीज़ को मैं यहाँ पे कंक्लूड करना चाहूँगा कि जिन स्टूडेंट का रिजल्ट आ चुका है और पॉजिटिव रिजल्ट है लेकिन वो चाहते हैं कि कहीं ना कहीं मेरे डिपार्टमेंट से मैं असंतुष्ट हूँ, तो उनके लिए मैं बता दूं कि जिस तरह से ZONE TECH ने SSC JE 2022 में बहुत शानदार रिजल्ट अनाउंस किया है, जल्दी ही हम हमारे टॉप रैंकर्स और सिलेक्शंस को आपके सामने लेके आएंगे। उसी तरह से आने वाले एग्जाम जहां पे अगर बात करें दोबारा SSC JE 2000 आपका जो 23 का एग्जाम है वो जल्दी आने वाला है। उससे पहले आपका डीडीए जेई आएगा, उसके बाद आपका आरएसएम एसएसबी जेई आएगा, उसके बाद आपका आरपीएससी एई आएगा। और इन सभी एग्जाम की एक एक सीरीज ही बन चुकी है कि डीडीए जेई, फिर आपका एसएससी जेई अगेन, फिर आपका state JE, Rajasthan JE again, उसके बाद अगर बात करें यहाँ पे तो फिर आपका पास रहेगा आरपीएससी एई। तो यहाँ पे जितना भी आपके पास ये पेपर आने वाले हैं उन पेपर के बारे में यहाँ पे मैं ये कहना चाहूंगा कि जिन स्टूडेंट का सिलेक्शन नहीं हुआ है उनको हताश नहीं होना है, क्योंकि अभी बहुत लंबी जर्नी बाकी है।
जी बिल्कुल।
और जिन स्टूडेंट का सिलेक्शन हो गया है लेकिन वो कहीं ना कहीं अपने डिपार्टमेंट से असंतुष्ट है सर, तो मैं उनके लिए भी कहना चाहूंगा कि आप कोशिश करिएगा कि जॉब के साथ साथ या फिर इस जॉब को अपने एक्सेप्ट करते हुए उसके साथ साथ आप चाहें तो ZONE TECH के ऑनलाइन कोर्सेज, ZONE TECH की ऑनलाइन टेस्ट सीरीज से आप अपनी तैयारी को
ऑनलाइन कोर्सेज के साथ साथ अभी जैसे एग्जाम अभी होने वाले हैं तो उनकी तैयारी अभी से शुरू कर सकते हैं बच्चे और अपनी तैयारी को बूस्ट कर सकते हैं।
जी। जी जी जी
ऑनलाइन कोर्सेज को लेकर, ऑफलाइन कोर्सेज को लेकर, अगर जो बच्चे भी जॉब जिनका अभी पोस्टिंग जल्दी आता है तो वो ऑनलाइन कोर्सेज के साथ अपनी तैयारी को कैरी फॉरवर्ड कर सकते हैं।
जी सर बिल्कुल। ऑनलाइन कोर्स ZONE TECH आपको पता है कि ऑफलाइन क्लासेस से लाइव फ्रॉम रहते हैं, जो कि रिकॉर्डेड सेशन में रहते हैं। आपको कोई भी डाउट होता है डायरेक्ट टीचर से कांटेक्ट कर सकते हैं, वहाँ पे चैट बॉक्स आपके लिए ओपन रहता है, टीचर के व्हाट्सअप नंबर, कॉन्टैक्ट नंबर हमेशा अवेलेबल रहते हैं। आप किसी भी वक्त टीचर से बात कर सकते हैं, कोई भी टाइम लिमिट नहीं है कि मॉर्निंग, इवनिंग, आफ्टरनून में कॉल करना है, आप कभी भी टीचर से बात कर सकते हैं, आके समझ सकते हैं। तो ये एक छोटा सा ब्रीफ था और भी था जो कि स्टूडेंट का हौसला बढ़ाएगी डेफिनेटली। अब बात करते हैं रिजल्ट के बारे में, जहां पे हम देखेंगे कि रिजल्ट के बारे में क्या क्या है। देखिए रिजल्ट को मैं पूरा डिस्कस करूं उससे पहले आपके लिए एक इंपॉर्टेंट चीज जो जो है मैं डिस्कस करना चाहूंगा यहाँ पे, और वो आपके देखिए डिपार्टमेंट है। अगर बात करें यहाँ पे जैसे पोस्ट कोड ए, ए जो पोस्ट कोड है वो आपका बीआरओ के लिए है।
ब्राइटनेस
ऐसे अगर बात करें बी, तो बी आपका क्या है, बीआरओ के लिए है, जहां पे इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल के लिए है। इसी तरह से अगर बात करें सी, तो सी की बात करें तो ये सीपीडब्ल्यूडी है जो कि इलेक्ट्रिकल के लिए है। ऐसे डी जो है सीपीडब्ल्यूडी है वो आपका सिविल के लिए है। तो आप देखिएगा जब आप इस रिजल्ट को यहाँ पर एनालिसिस करेंगे तो आप पाएंगे कि जितने भी आपको इन्फॉर्मेशन दी हुई है my dear, वो सारी की सारी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे डिपार्टमेंट वाइज दी हुई है कि पोस्ट कोड आपका ए है तो ए के हिसाब से आपके पास ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की नंबर ऑफ वैकेंसी कितनी थी, 112 थी। उसमें टोटल मार्क्स जिनके 314.32523 से ज्यादा है वो सब स्टूडेंट सिलेक्टेड है, वो भी कौन से डिपार्टमेंट में, ए डिपार्टमेंट, जो कि मैंने देखा था कौन सा था अभी, बीआरओ था। सिमिलरली अगर बात करें यहाँ पे तो जैसे डी डिपार्टमेंट की बात करें यहाँ पे, ऐसे अगर बात करें तो आपका जी डिपार्टमेंट की बात करें, ऐसे अगर I department की बात करें, ऐसे अगर एम डिपार्टमेंट की बात करें, तो जितने भी डिपार्टमेंट्स आप यहाँ देख रहे हैं उन सब डिपार्टमेंट्स में अगर बात करें तो यहाँ पे ये final result है my dear. और जहां पे नंबर ऑफ वैकेंसी कितनी है 112, तो नंबर ऑफ कैंडिडेट कितने लिए उन्हें 112। अब कई सारे स्टूडेंट को डाउट होगा कि सर क्या इसके बाद भी रिजल्ट आएगा? नहीं, इसके बाद कोई रिजल्ट नहीं आएगा। आप देखेंगे कि जितनी नंबर ऑफ वैकेंसी है उतनी ही यहाँ पे आपके पास कॉल किया गया है बच्चों को फाइनल के लिए। जब आप जाएंगे और कुछ स्टूडेंट अगर डीवी में या डिपार्टमेंट के जहां पे आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होंगे डिपार्टमेंट पे, अगर वहां पे कुछ स्टूडेंट फेल हो जाते हैं तो उन स्टूडेंट की जो वेकेंट लिस्ट रहेगी, जो खाली जगह रहेगी, उसके ऊपर बिल्कुल भी कोई वेटिंग लिस्ट नहीं आएगी। वो वैकेंसी एज it is जो आपकी अगली वैकेंसी है, जो कि नवंबर में एग्जाम है, जो कि 2023 की वैकेंसी है, उसमें नंबर ऑफ वैकेंसी आपकी एड हो जाएगी, वो पोस्ट उसमें एड हो जाएगी। तो यहां पर आप ध्यान रखिएगा कि जितनी वैकेंसी है उतने ही इन्होंने कैंडिडेट बुलाए हैं। और आप अपनी कैटेगरी वाइज जो डिपार्टमेंट आपने भरा है अपनी कैटेगरी वाइज यहाँ देख सकते हैं कि मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स आपके यहाँ पे कितने रहेंगे। और वहीं आप देखेंगे कि यहाँ पे मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स जो है वो इस तरह से लिस्ट दी हुई है, जिनके बेस पे आप पता कर सकते हैं कि आपके क्या मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स है और कौन सा डिपार्टमेंट आपको मिला है।
ये तो रही इसकी छोटी सी इंफॉर्मेशन। अब अगर बात करें यहाँ पे और थोड़ा बेसिक ओवरव्यू की, तो हम देखेंगे कि जो आपका पेपर वन था, पेपर वन का रिजल्ट यहाँ पे कह रहे हैं कि पेपर वन का रिजल्ट आ चुका था, उसके बाद इन्होंने पेपर टू करवाया और पेपर टू का रिजल्ट भी इसके बाद आ चुका था। फिर हमने आपको जैसे इन्फॉर्म किया था ZONE TECH के प्लेटफॉर्म पे कि कुछ टाइम पहले हमने कहा था, मैंने एक वीडियो बनाया था कि पोस्ट प्रेफरेंस कैसे भरें। वो पोस्ट प्रेफरेंस डेफिनेटली आपके लिए बहुत ज्यादा हेल्पफुल रही है, मैं जानता हूं, क्योंकि उसी पोस्ट प्रेफरेंस के बेसिस पे कई सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जिनको हो सकता था कि कहीं कोई दूसरा छोटा या लोअर डिपार्टमेंट अगर ऊपर भर देते वो डिपार्टमेंट मिलता, जबकि उन्होंने बहुत प्रॉपर वे में ZONE TECH की तरफ से रिसर्च करी हुई पोस्ट प्रेफरेंस भरी है, तो उसके बेस पर उनको आज बहुत शानदार डिपार्टमेंट मिला है। इवन कई सारे स्टूडेंट मेरे पास ऐसे हैं अभी की तारीख में जिन्होंने मुझे कॉल करके कहा है, मैसेज करके बताया है कि सर मुझे उम्मीद नहीं थी कि मुझे सीपीडब्ल्यूडी मिलेगा, लेकिन उनको सीपीडब्ल्यूडी मिला है। सिमिलरली कुछ स्टूडेंट ऐसे हैं जिन्हें कहा कि मुझे उम्मीद नहीं थी मुझे एमईएस मिलेगा, मैं बीआरओ के लिए प्रिपेयर था कि बीआरओ मिल जाए तो मैं खुश रहूं, उसको एमईएस मिला है। ये कहीं ना कहीं बहुत बड़ा फैक्टर है कि आपने जब पोस्ट प्रेफरेंस भरी थी तो वो चीज आपके बहुत ज्यादा हेल्पफुल हुई है। इसका मतलब अभी तक आप क्या-क्या कर चुके हो, आप पेपर वन में अपेयर हो चुके हो, आप पेपर टू में अपेयर हो चुके हो और आपने पोस्ट प्रेफरेंस भर दी है। इन तीन के बेसिस पे आपके पास यहां पर जो है ये टोटल कैटेगरी वाइज वैकेंसी की यहां पर बताई गई है कि कौन सी कैटेगरी में टोटल कितनी वैकेंसी है और टोटल कितनी वैकेंसी के बेसिस पे कितने नंबर ऑफ कैंडिडेट आपको यहां पर बुलाए गए हैं। तो यहां पे जब आप बात करेंगे तो आप जो भी स्टूडेंट शॉर्ट लिस्ट हुआ है यहाँ पे, वो उनका रिजर्वेशन के बेसिस पे, मार्क्स, रिजर्वेशन के बेसिस पे, कैटेगरी, डिपार्टमेंट, सारी की सारी इंफॉर्मेशन आपको इस पीडीएफ में मिल जाएगी। अब आपको करना क्या है my dear, आप जिन भी स्टूडेंट का नाम इस लिस्ट में है वो स्टूडेंट कुछ नहीं करना है, ये मान के चलिए कि एक तो आपका सिलेक्शन कंप्लीट हो चुका है। जब आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जाएंगे, जो कि आपके डिपार्टमेंटल के बेस पे होंगे, जो भी डिपार्टमेंट आपको अलर्ट हुआ है my dear, अगर सीपीडब्ल्यूडी मिला है तो सीपीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट में आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, या आपको अदर कोई दूसरा डिपार्टमेंट मिला है तो उसके बेस पे आपका जो भी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आपका होगा उसके बेस पे आपको डिपार्टमेंट अलर्ट हो जाएगा। अगर कुछ स्टूडेंट है ऐसे जिनके डॉक्यूमेंट में कोई भी समस्या है तो आप कमेंट बॉक्स में लिखिएगा या मुझसे जुड़िएगा कि आपको अगर कोई समस्या है तो उसका समाधान क्या किया जा सकता है। दूसरा अगर बात करें, जिन भी स्टूडेंट का यहाँ पे सिलेक्शन हुआ है, जैसा कि अभी करण सर ने हमें बताया था कि जिन भी स्टूडेंट का सिलेक्शन हुआ है वो सबसे पहले काम आपको करना है कि ZONE TECH की साइट पे टॉप में जाके रिजल्ट सबमिट करना है। हमारी टीम आपसे लगातार कॉन्टेक्ट में रहेगी। जिन भी स्टूडेंट का सिलेक्शन हुआ है, जिन भी स्टूडेंट ZONE TECH की ऑफलाइन क्लासरूम में रहे हैं, ऑनलाइन क्लासरूम में रहे हैं, ऑफलाइन टेस्ट सीरीज में रहे हैं, ऑनलाइन टेस्ट सीरीज में रहे हैं, या ZONE TECH के किसी भी प्लेटफॉर्म से जुड़े हुए हैं, उन स्टूडेंट से हम लगातार संपर्क में हैं।
और ये आप लोगों की नैतिक ज़िम्मेदारी भी बनती है कि अगर हम आप लोगों के लिए इतना एफर्ट कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं आप भी अपनी नैतिक ज़िम्मेदारी को निभाते हुए जो भी लिंक मैं अभी डिस्क्रिप्शन में दूँगा, उस लिंक को फिल करके अपनी सफलता में हमें भी भागीदार बनाना है कि यस सर मेरा सिलेक्शन हो गया है और आइए आप भी मेरी सफलता में भागीदार बनिए। डेफिनेटली, क्योंकि आप लोगों की सफलता जितनी आप लोगों के लिए है, जितनी आप लोगों के परिवार के लिए है, उससे कई गुना, उससे कई ज्यादा ये हम लोगों के लिए है, उससे कई ज्यादा ये ZONE TECH फैमिली के लिए है। तो इस चीज को आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है कि इसको आपको भुनाना है यहाँ पे इस सफलता को। तो अगर हम बात करें यहाँ पे, तो यहाँ पे ये मैं पूरी चीज डिस्कस कर चुका हूं। आपको एक और चीज यहाँ पे बताना चाहूंगा कि इसके बाद अगर बात करें यहाँ पे, तो देखिए ये आपके पास मैं कोड बता चुका हूं। अब अगर बात करें यहाँ पे, तो ये कुछ उन स्टूडेंट का है जो 30 कैंडिडेट थे जिनका कोर्ट केस चल रहा था, उनके बारे में डिटेल है, तो वो यहाँ पर देख लेंगे। अगर बात करें यहाँ से, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कि जब आप देखेंगे यहाँ पे, तो ये आपके पास जो कैटेगरी है, जहाँ पे आपके पास आपका जो रिजल्ट वगैरह है वो सारा दिखेगा। यहाँ पे आप देख लीजिए एक बार, फिर हम दोबारा डिस्कस करेंगे। ये junior engineer civil mechanical electrical का 2022 का रिजल्ट है, जहाँ पे आप यहाँ देखेंगे कि आपका ये जो सीरीज सीरीज है ये रोल नंबर वाइज है, आपका नाम है, आपके फादर का नाम है, यहाँ पे आपकी डेट ऑफ बर्थ है, ये आपकी कैटेगरी है, ये पोस्ट है आपकी जो आपको पोस्ट मिली है ए बी सी डिपार्टमेंट वो, और my dear ये आपकी रैंक है। अगर यहाँ देखेंगे तो ये आपकी रैंक है, जो भी आपकी रैंक रही होगी वही आपकी यहाँ रैंक है। जब आप अपना रिजल्ट सबमिट करें तो आप इस रैंक से ही आपको हमें यहाँ पे सूचित करना है कि मेरी ये रैंक रही है और इस तरह से मेरा डिपार्टमेंट यहाँ पर ये मिला है। तो मैं आशा करता हूँ कि मेरे द्वारा दी गई इन्फॉर्मेशन आप लोगों के लिए काफ़ी सफिशिएंट रही होगी। और मैं दोबारा एक बार करण सर से चाहूंगा कि वो आप लोगों का हौसला अफजाई करें, खासतौर पे उन स्टूडेंट्स का जिनका सिलेक्शन किसी भी कारणवश नहीं हुआ है। तो हार नहीं माननी है, जैसा कि मैं आपको बता चुका हूँ कई सारे एग्जाम्स आपके सामने हैं, आने वाले एक साल बारह महीने आपके लिए बहुत ज़्यादा क्रूशियल रहने वाले हैं। यहाँ पर आपको सिर्फ अपनी मेहनत पे ध्यान देना है, भटकाव को जीरो करना है, और जिस तरह से आपने अब तक ZONE TECH पे भरोसा जताया है, इस भरोसे को साथ रखते हुए, इस भरोसे को कायम रखते हुए आगे बढ़ते रहना है। तो सर मैं चाहूंगा कि बच्चों का आप अपने अंतिम सब कुछ कहें।
Thank you सर. जैसा अभी आप सभी को रामनिवास सर ने बताया कि जिनका सिलेक्शन नहीं हुआ है, प्रभु ना चाहे ऐसा किसी के साथ हो, अगर हो गया है तो उनको घबराना नहीं है, अपना विश्वास बनाए रखना है। आपने इतनी तैयारी की है। समस्या बच्चा वहाँ पर कर क्रिएट करता है कि बच्चा सोचता है कि मेरा तो सिलेक्शन नहीं हुआ, लेकिन आप जब इस दौर में पहुंच गए हो, आपने मेंस एग्जाम दिया है, तो कहीं ना कहीं आप कुछ ही नंबर से रहे हो, कुछ ही नंबर से रहे हो मतलब आप मंजिल पर पहुंचने वाले हो, लास्ट सीढ़ी पर पहुंचने वाले हो। बस थोड़ा सा और फोर्स लगाइए, लास्ट सीढ़ी पर पहुंच ही जाओगे। अभी आपके सामने बहुत सारी वैकेंसीज हैं, इस साल वैकेंसियों की भरमार है, आप सभी को मालूम है। R S M, S S B, J E, Rajasthan में वैकेंसी है, अभी जैसे बिहार में वैकेंसी आई है बिहार वाले बच्चों के लिए, सभी स्टेट में लगभग वैकेंसीज आ रही हैं। सुनने में आ रहा है कि यूपी वाले बच्चों के लिए भी बम्पर वैकेंसीज आने वाली हैं। अभी डीडीए ने पोस्ट निकाली है, आरपीएससी ए पोस्ट निकालने वाला है, तो आप सभी के लिए वैकेंसीज की भरमार है। अब बच्चों के पास क्या है कि हम तैयारी लगातार कंटिन्यू करते रहें, आपको मालूम है उनके पास वैकेंसीज हैं तो लगातार तैयारी कंटिन्यू करते रहें और तैयारी को इस तरह से करें कि अब की बार ये देखें कि मैंने क्या गलती किया था। ऐसे नहीं सोचें कि कुछ बच्चे ऐसे होते हैं कि जिनका सिलेक्शन नहीं हुआ और दूसरे पर अपना आ, अब जो जो हमसे कमियां हुई हम दूसरे पर थोप देते हैं कि ऐसा हो गया, पेपर में ऐसा हो गया, एग्जामिनर ऐसा आया था, मेरे को ऐसा रूम मिल गया। नहीं, हमें ऐसा नहीं करना है। हमें ये सोचना है कि हमसे क्या गलती बनी जिसको अब हम सही कर सकें। हम हम हमें आसानी से पता लगेगा कि मुझसे क्या गलती हुई थी, क्योंकि मैं जानता हूं मैंने पेपर में क्या किया, किस तरह से किया। जो गलती हुई थी हम उनको सही करने की कोशिश करेंगे और हमारा श्योरिटी से सिलेक्शन होगा। ये मैं प्रभु से दुआ करता हूं। और आप सभी के लिए लगातार इस तरह से ही ZONE TECH का परिवार आप सभी के साथ इस तरह से साथ रहेगा। और आप जो बच्चों का हमें प्यार मिलता है, जो सिलेक्शन के बाद जो बच्चे आते हैं सीना चौड़ा के बोलते हैं कि मैं ZONE TECH से पढ़ा हूँ, तो ये ये हमें कॉन्फिडेंस देता है। इस कॉन्फिडेंस के साथ ही हम बहुत तेजी से आगे की तरफ बढ़ रहे हैं। इतना तेजी से आगे की तरफ बढ़े कि बहुत सारे लोगों को जलन भी होने लगती है। हाँ, जलन होना वाजिब है, क्योंकि कहीं ना कहीं उनको लॉस हो रहा है। हम क्वालिटी के साथ कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं करते, ये सारी दुनिया जानती है। जो इंजीनियरिंग स्टूडेंट है वो अच्छे भली भांति जानते हैं कि ZONE TECH क्वालिटी के साथ कभी कॉम्प्रोमाइज नहीं करता है और ना कभी करेगा। बच्चों का भविष्य हमारे हाथ में होता है, हम ये मानते हैं। हम ये नहीं मानते कि बच्चे के चेहरे पर इतने पैसे दिख रहे हैं, हमें बच्चों का भविष्य दिखता है और बच्चों का भविष्य हमारे हाथ में है, तो हम भविष्य को बनाने के लिए जो हमसे प्रयास हो सके वो प्रयास बच्चों के साथ करते हैं। और अगेन जो बच्चे सेलेक्ट हुए हैं उनके लिए बहुत बहुत बधाइयाँ। और जिन बच्चों को कोई कारणवश अच्छा डिपार्टमेंट नहीं मिला है उनको घबराना नहीं है, उनके साथ उनके पास और भी वैकेंसीज हैं जैसा सर ने बताया था। और जिन बच्चों का सिलेक्शन नहीं हुआ है, फाइनल सिलेक्शन नहीं हो पाया, उनको भी नहीं घबराना है। बहुत सारी वैकेंसीज का लाइन लगी हुई है, तो आप उनकी तैयारी करते रहें। Thank you मेरे बच्चों, लगातार अपने रिजल्ट्स को देखते रहें और जिन जिन जिन्होंने नहीं देखा है अपने रिजल्ट को देखते रहें और ZONE TECH की वेबसाइट पर अपने रिजल्ट को अपलोड करते रहें। कल फिर मिलेंगे हम टॉपर्स के साथ। हमारे टॉपर्स जितना जल्दी हम कुछ बच्चों को कल बुलाएंगे, कुछ बच्चों को नेक्स्ट डेट पे बुलाएंगे, डेट बाई डेट बुलाएंगे बच्चों को और आपके साथ इंट्रोडक्शन करवाएंगे कि उन्होंने किस तरह से अपने सिलेक्शन को अचीव किया है और उनसे उन्होंने क्या-क्या किया कि उनका सिलेक्शन हुआ, उनसे कौन सी गलती हुई थी जिनके कारण उनकी या तो रैंक डाउन हो गई या फिर रैंक कौन सा अच्छा काम हुआ था, कौन सा उन्होंने ऐसा डिसीजन लिया था कि उनकी रैंक आसानी से अप कर गई। इसलिए आप बिल्कुल घबराएं नहीं, जिनका सिलेक्शन हुआ उनके लिए बधाइयाँ। थैंक यू मेरे बच्चों। रामनिवास सर, आप थोड़ा बच्चों को।
जी सर, तो देखिए माय डियर, जैसा कि सर ने कहा है कि यहाँ पे घबराने जैसा कुछ नहीं होता। जीवन आपका एक बहुत सिंपल सा है कि जीवन में हमेशा चलते जाना ही है, आपको एक एक अंतिम लक्ष्य तक पहुंचाता है कि आप जितना अपने आप को तैयार करके रखते हैं कि हाँ ठीक है, एक लक्ष्य मिला है, आगे बढ़ेंगे। और दूसरी बात ये एक हमेशा कहा गया है कि महान वो नहीं है जो चलता चला जाए, महान वो है जो गिरे और गिर के उठ के और फिर चलता चला जाए। महान वो नहीं है जो चलता चला जाए, महान वो है जो गिरे, गिर के उठे और फिर चलता चला जाए। तो आप ये मान के चलिए कहीं ना कहीं अगर आप असफल हुए हैं तो ये असफलता आपकी सफलता की तरफ एक कदम है, जहां पर आपको सिर्फ ये देखना है कि मेरी कौन कौन सी मिस्टेक्स हुई है, कौन कौन सी गलतियां मुझसे हुई है, जिन गलतियों को मुझे यहाँ पे रेक्टिफाई करना है, वो कौन कौन से पॉइंट है मेरे जो वीक है, और उन वीक पॉइंट को ही मुझे यहाँ पे निकाल के इंप्रूव करके अपने जो नेक्स्ट टारगेट है उसकी तरफ लगना है, उसकी तरफ खड़े हो जाना है और पूरी तल्लीनता के साथ, पूरी शिद्दत के साथ अपना हंड्रेड परसेंट आने वाले एग्जाम के लिए देना है। क्योंकि आने वाला एग्जाम कोई एक एग्जाम नहीं है, आने वाले तीन चार एग्जाम है और डेफिनेटली आपकी जो पिछली मेहनत है कहीं ना कहीं आगे एड ऑन होएगी। हमेशा याद रखिए कि आपकी तैयारी कहीं ना कहीं एड ऑन होती है, कहीं ना कहीं वो आपके काम आती है। तो डेफिनेटली एसएससी जेई प्री, फिर मेंस, उसकी तैयारी आपके आने वाले एग्जाम्स के एसएससी जेई, डीडीए, आपके आरआरबी भी आने वाला है, आपका स्टेट जेई, आरएसएम एसएसबी जेई है और आरपीएससी यही है। और बाकी हम लोग तो आपके साथ हैं ही। आपको अगर कैसा भी फील होता तो आप हम में से किसी को भी कभी भी कॉल करके, मैसेज करके बात कर लीजिए, ताकि आपको समझे, हम चीज़ों को समझें कि किस तरह से आपके ऊपर क्या, कैसी क्या कंडीशन है या फिर आप क्या फील कर रहे हैं। लेकिन मैं बस एक ही चीज़ कहूँगा कि अपने आप को गिरने नहीं देना है। यहाँ पर यही वो मौका है, यही वो मौका है जहाँ से आपका जीवन बदलेगा और आप अपने आप को वापस बाउंस बैक करना है। और दूसरी बात, मैं उन विद्यार्थियों से भी निवेदन करूंगा कि जिनका सिलेक्शन हुआ है वो अपने भाई बहनों से बात करते रहे, उनको थोड़ा संबल बनाते रहे, और जिनका सिलेक्शन हुआ है वो अब नए उड़ान की तरफ बढ़े। ये नहीं है कि ठीक है एसएससी जेई में हो गया तो मैं यहीं रुक जाऊं, नहीं। अगर आप डिजर्विंग कैंडिडेट है, अगर आप सोचते हैं कि आप सफल हो सकते हैं, आप सोचते हैं कि आप गजेटेड पोस्ट पर जा सकते हैं, तो डेफिनेटली आप जा सकते हैं और आपको जाना भी चाहिए। तो इस एग्जाम के साथ ही आप अपना अपना अगला टारगेट बनाइए कि ठीक है, अगर अगले टारगेट की बात की जाए तो अकॉर्डिंग टू मी, चूंकि आप जूनियर इंजीनियर ऑलरेडी हैं, अगर आप घर में रहना चाहते हैं तो आपका R S M S S B JE एक ऑप्शन है, जहां पे आप ZONE TECH की ऑनलाइन क्लासेस, ऑनलाइन टेस्ट की हेल्प से इसको कंटिन्यू कर सकते हैं। अगर आप इससे भी बड़ा टारगेट चाहते हैं, जो कि मैं चाहता हूं आप चाहें, क्योंकि जिंदगी में जो आप सोचेंगे तभी पाएंगे, तो वो जो आपका टारगेट है वो आपका आरपीएससी एईएन है, जो कि 2023 की वैकेंसी है, वो आने वाली है। तो जब आप एसएससी जेई क्रैक करके आरपीएससी एई की तरफ जाएंगे तो डेफिनेटली आपके अंदर एक बूस्टअप होगा, एक आपका कॉन्फिडेंस अलग ही होगा कि yes I am a selective student, I am selected student, मैं सिलेक्टेड हो चुका हूं और आने वाले एग्जाम में भी डेफिनेटली सिलेक्ट होऊंगा। और मैं चाहता हूं कि आप में यही भावना हो और इसी भावना, इसी जोश के साथ आप आगे आगे बढ़े। चलिए आज का सेशन यहीं पे खत्म करते हैं। बहुत बहुत बधाइयां सभी स्टूडेंट को ZONE TECH और ZONE TECH परिवार की तरफ से दोबारा दिल से हार्दिक बधाइयां। बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेसन। रिजल्ट सबमिट करते रहिए और टच में रहिए। Thank you, thank you.